नमस्कार मैं हुम इश्कुमार स्वागत करता हूँ आप सभी का आपके अपनी यूट्यूब चैनल एचे नौज़ज और पर इम मैथमाटिकल सीरीज का ये फिफ्ट वीडियो अरिथमाटिकल प्रोग्रेशन की चर्चा माई कर रहा था पहले वीडियो आपने देखे होंगे यहाँ पर भी मैं दो पदों से सर्वांतर स्रणी में कुछ पद कैसे ग्याद करते हैं उसके बारे में मैं चर्चा करूँगा सवाल कई प्रकार के हो सकते हैं solve करने का तरीका एक ही ही होगा यहाँ पर इस स्रीज में इसके बाद मैं बताऊँगा कहाँ पर pattern change होगा अभी सम्नांतर स्रणी का ही सवाल solve कर रहे हैं to find the progression from two terms कहने कताथ पर दो पद दिया हुआ है सम्नांतर स्रणी का कोई एक पद गयाद करना होता है या सरवांतर गयाद करना होता है मैंने कहा था पहले वीडियो में क्या सरवांतर गयाद करने के लिए पूछा जा सकता है तो यहाँ पर देखे सवाल क्या मिल रहा है उस सम्नांतर स्रणी का प्रफम पद और सर्वांतर जयाद कीजिये जिसके 54 और 54 पद 54 पद पर 61 है क्या करा करना है आपको प्रफम पद और सर्वांतर जयाद करना है देखे, इस प्रकार का सवाल जब आता है जो हम सौल पकैसे करते वड़ी अं तक देखिएगा वीडियो पसंद आएगा प्लीज वीडियो को लाइक कर, शेयर कर, कमेंट करिएगा और चनल पर पढ़ी बार आएगा प्लीज सब्सक्राइब कर लेजिएगा ताकि इसी प्रकार की वीडियो आपकी नौलेज में रहे या आपको अपडेट मिलते रहे चली सवाल सवाल वक्त करते हैं ठीक है, हम वैसे ही लिखेंगे जैसे सुराती वीडियो में हमने लिखा था माना सर्नांतर स्रडीका प्रथम पद ए तथा सर्वांतर डी है तब प्रश्णा नुसार लिखते हैं फटा फट देखें स्रडी कॉशन में लिखा हुआ है स्रडीका चौबनलबापद कितना है चौबनलबापद 61 ठीक है स्रडीका चौबनलबापद कितना है 62 इसलिए क्या हो जाएगए जह a plus n equal to 64 प्रथ Sol इंटू डी बराबार रिन 61 हो गया यह और सालूप हो जाएगा थी हो जाएगा ए प्लास 53 इंटू 53D जैसे लिख सकते हैं बराबार रिन 61 यह समीकरम एक हो गया एक्क्वेशन नंबर फास्ट हो गया ठीक है सबज मैं है क्या आया ए बराबर तीरपन डी इकोल टू-61 आया 10 जोटा पद क्या है सड़ी का चोटा पद 64 है ठीक है तो यह सड़ी का जब चौटा पद 64 तो यह क्या हो जाएगा 64 क्या हो जाएगा 64 A plus 64-1 into D बराबर 64 ठीक है समझ में आया स्वरी, चौथा पद है 4-1 A plus 3D equal to 64 आ गया, ये हो गया आपका equation number 2 सम्मिकरन दूसरा हो गया पहला सम्मिकरन आपको मिला था A plus 53D equal to minus 61 आपको मिल रहा है A plus 3D equal to 64 ठीक है, अब क्या करेंगे हम सम्मिकरन 1 में सम्मिकरन 1 में से सम्मिकरन 2 को घटाने पर सम्मिकरन 1 में 2 को घटा दी, चलो सम्मिकरन एक लिखते हैं 53D equal to minus 61 है सम्मिकरन 2 है A plus 3D equal to 64 है क्या करना है? घटाना है तो यह minus, minus, minus ठीक है? यहाँ पर क्या हो जाएगा? 60 यह जो 61 minus 64 है minus minus plus होके यह हो जाएगा minus minus plus मतलब जूड जाएगा 5 और 1, 2, 12, 125 पराबर अब यहाँ पर क्या हो जाएगा? plus है, minus है तो minus होगा यहाँ पर आएगा 50D A minus, A plus दोनों cancel हो जाएगा आया क्या आपके पास? 50D equal to 125 आया 50D equal to 125 आया तो D equal to क्या हो जाएगा? 125 by 50 equal to हो जाएगा 5 upon 2 या minus 2.5 ठीक है? यह minus में आया ठीक है? minus 2.5 D equal to क्या है? minus 2.5 यही D है सर्वांतर D के value के आई minus 2.5 ठीक है? हमको मिल गया सर्वांतर हमको यह वाला मिल चुका है यह मिल गया हमको ठीक है? यह हम उन्हें प्राप्त कर लिया अब इसका दूसरे pattern हमको प्रथम पद इगाद करना है तो हमको दूसरे और आगे जाना पड़ाएगा यहां पर इस D की value को D के मान को समीकरन 2 में रखने पर देखें, D की value को हम कहा रखेंगे? समीकरन 2 में रखेंगे समीकरन 2 क्या था? A प्लस 3D इक्वल टू 64 था पिसले रखेंगे A प्लस 3D की value है मानस 2.5 इक्वल टू 64 ठीक है? A तो यह मानस और प्लस क्या हो जाएगा? मानस हो जाएगा और यह 3 का गुना करेंगे 2 दिसमन पांस दे तो यह आएगा 7.5 आएगा इक्वल टू 64 आएगा ठीक है? A बराबर हमारा हो जाएगा 64 प्लस 7.5 जब इसको हम जोड़ेंगे तो यह हो जाएगा 7, 4, 11, 1 7.5 हो गया यह हो गया आपका A इक्वल टू प्रथम पद, प्रथम पद क्या था? हमारा A था ठीक है? सर्वांतर क्या था? D था सर्वांतर हमने पहले ही निकाल दिया था और प्रथम पद A हमने निकाला अता अभिस्ट सोरी अता अभिस्ट प्रथम पद 71.5 तथा सर्वांतर माइनस 2.5 होगा ठीक है? इस प्रकार किसी भी प्रकार के question को आप असानी से सरल तरीके से solve कर सकते हैं वीडियो पसंद आएगा प्लीज आया होगा तो प्लीज वीडियो को लाइक करें खेर करें कमेंट करां चैनल पर पहली बार आया होगा तो प्लीज सब्सक्राइब कर ले ता किसी प्रकार की वीडियो आपको हमें सब राप्त होती रहा है थेंक्यू सो मॉच